बॉमर में एक अल्ट्रासोनिक सेंसर अल्ट्रासोनिक सेंसर जनरली डिस्टेंस मेजरमेंट और लेवल मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है इसमें अगर हम आउट्पूट की बात करें तो उसमें दो तरह के आउट्पूट होते हैं एक होता है digital output जो PNP और NPN तरका होगा and second होगा analog type का output जिसमें आपको 4 to 20 and 0 to 10 voltage का आपको output मेलेगा power supplies में 24V DC का requirement रहता है इसका range 150 mm से लेकर 6 meter तक का range है at present हम एक demonstration लेने जा रहे हैं जिसकी range 1 meter है इसे किस तरह से teach किया जाता है और किस तरह से applicable होता है वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे इससे teach करने के लिए ferromagnetic tool या आपका जो tester आता है उससे इसको teach किया जाएगा जैसा कि आप देख रहे हैं तीन सेकंड रखने पर उपर एक light blink होगी सामने आपका object है एक बार हमने इसका set point लिया one time यह teach हुआ then हम object को vary करेंगे जितना हमें application के according लेना है for example यहाँ पर हमने 150 mm का length ले रखा है and second time हमने teach कर दिया यह teach हो चुका है 0 से 150 mm के बीच में now आप output देखेंगे इसका voltage output आ रहा है 0 to 10 volt so यह था बाउमर में एक ultrasonic sensor thank you